गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, कैसे हो आप लोग? बढ़िया, ठीक है ठीक है फ्रेंड्स। आज लेंगे सम नंबर सिक्स, थ्री कॉलम वाली। ये इंपॉर्टेंट है friend as far as examination is concern, यानी जो थ्री कॉलम वाली वो एग्जाम में आने की पॉसिबिलिटी नाइन्टी परसेंट है, ठीक है। यानी थ्री कॉलम यानी cash number one, number two bank और नंबर थ्री डिस्काउंट, यानी कैश डिस्काउंट, यानी तीनों के तीनों कॉलम आएंगे ये वाले में, ठीक है। फिर से I am repeating my dear friends, exam purpose के लिए ये वाली बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपको, हाँ, ठीक है। आप एक फॉर्मेट भी देख सकते हो, तो यानी ये डिस्काउंट वाला कॉलम हो गया हमारा, ये कैश वाला, ये बैंक वाला, वही के वही यहाँ पे मिल जाएंगे। ये वाली डेबिट साइड, ये वाली क्रेडिट साइड, ठीक है, ठीक है। डिस्काउंट का तो वैसे ही रिकॉर्ड करना है हमें कैश डिस्काउंट को, ठीक है, उसका बैलेंस निकालना होता नहीं है। दोनों साइड जितना टोटल आ रहा है वही मेंशन कर दो बॉटम में, ठीक है। तो फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं सम हमारा, सम नंबर सिक्स, ठीक है। Opening cash balance and bank overdraft है, तो सीधी बात है कैश बैलेंस है, cash always as a debit balance. Bank का यहाँ पे ओवरड्राफ्ट है, overdraft always as a credit balance. यहाँ बैंक बैलेंस नहीं है बट बैंक ओवरड्राफ्ट है, तो क्रेडिट साइड जाएगा। तो फ्रेंड ये रहा, मिल जाएंगे हमें ओपनिंग बैलेंस, ये रहा कैश का डेबिट साइड और बैंक का क्रेडिट साइड ओवरड्राफ्ट, ठीक है, ten thousand and four thousand, ठीक है friend. Next date third, third लेते हैं डेट, सीधी वाली क्या है ट्रांजेक्शन, ध्यान से पढ़ लेते हैं friends. Goods of rupees three thousand purchase from a year, ten percent cash discount and issued a cheque of the necessary amount. यानी गुड्स परचेज किया हुआ है फ्रेंड्स, सीधी बात है थ्री थाउजेंड का है तो टेन परसेंट सी डी माइनस करते हैं, क्योंकि यहाँ पे सी डी है तो थ्री हंड्रेड माइनस हो जाएगा। तो चेक अमाउंट कितनी होगी, टू सेवन डबल जीरो, ये चेक अमाउंट हो जाएगी। पैसे जा रहे हैं तो फ्रेंड क्रेडिट साइड पे एंट्री आएगी, ठीक है। ये रही परचेज अकाउंट, क्योंकि कैश परचेज है तो सीधी बात है परचेज अकाउंट ही आएगा। डिस्काउंट के कॉलम है क्योंकि सीडी है तो रिकॉर्ड तो होगा ही होगा। और ये रही हमारी चेक अमाउंट, मैंने पूरा कैलकुलेशन आपको कर करके दे दिया स्क्रीन पे, डन। यानी डेट थर्ड कंप्लीट हो गई हमारी फ्रेंड्स। फिर है friends date seven, goods of rupees date five sorry, salary of rupees eight hundred and stationery seven hundred paid by cheque. Cheque से पेड कर रहे हो तो सीधी बात है पैसे जा रहे हैं। तो फ्रेंड ये रही हमारी सैलरी और ये रही हमारी स्टेशनरी, पैसे जा रहे हैं, ठीक है। Debit what comes in, credit what goes out, सीधी बात है, डन। चलो next यानी ये फाइव कंप्लीट हो गई हमारी friends. Number seven, goods of rupees six thousand purchase from Babita, यानी गुड्स परचेज कर रहे हैं, यानी हम ये जेठालाल का सम कर रहे हैं, सीधी बात है। चलो goods of rupees six thousand purchase from Babita at ten percent T D, यानी trade discount, half the amount paid in cash and half the amount यानी balance amount paid in cheque, यानी चेक से पेमेंट कर रहा है। तो सबसे पहले ले लेते हैं गुड्स वैल्यू कितनी है फ्रेंड्स, सिक्स थाउजेंड, टेन परसेंट टी डी है फ्रेंड्स, टेन परसेंट टी डी यानी सिक्स हंड्रेड, कितने बचे five four double zero. Friend दोनों उसके दो पार्ट हो जाएंगे, फिफ्टी परसेंट यानी two seven double zero, two seven double zero, ये कैश हो जाएगा और ये चेक से हो जाएगा। ठीक है, गुड्स परचेस किया हुआ है तो सीधी बात है पैसे जाएंगे, एंट्री आएगी क्रेडिट साइड पे। तो ये रही फ्रेंड्स, आपको मिल जाएगी दोनों की दोनों परचेस अकाउंट, क्योंकि कैश परचेज है और डिस्काउंट तो रिकॉर्ड होगा नहीं। क्यों नहीं होगा फ्रेंड? तो सीधी बात है, कौन सा डिस्काउंट है, टीडी। टीडी डिडक्ट होता है, कभी रिकॉर्ड होता नहीं है, वो हमें पता ही है फ्रेंड्स। चलो नेक्स्ट, यानी ये भी कंप्लीट हो गया फ्रेंड्स। डेट ले ले, ले लेते हैं अब nine. Four thousand deposited in the bank, यानी ये कॉन्ट्रा एंट्री हो गई। जनरल एंट्री क्या होगी, कैश डिपॉजिट करवाई बैंक में, तो एंट्री क्या होगी, bank account debit to cash account, क्योंकि हु इज द रिसीवर, पैसे लेगा कौन, बैंक। सीधी बात है, हम बैंक में कैश डिपॉजिट करवाएंगे तो पैसे बैंक ही लेगा, तो who is the receiver of the money, bank. तो डेबिट साइड बैंक के कॉलम में आएगी एंट्री। ठीक है, ये रही फ्रेंड्स, मिल जाएगी आपको फोर थाउजेंड, ये कॉन्ट्रा। और क्रेडिट साइड कौन से कॉलम में आएगी, कैश के कॉलम में लिखेंगे बैंक, यानी जब आप कैश के कॉलम में लिखो तो लिखना है बैंक, और बैंक के कॉलम में लिखोगे तो लिखना है क्या, कैश। सीधी बात है, वो तो हमें पता ही है, इसको भी बोलते हैं कॉन्ट्रा एंट्री, यानी बैंक और कैश आमने सामने आ जाएंगे। कंडीशन कब होगी यही, तो सीधी बात है कैश डिपॉजिट करवाओगे, अदरवाइज विड्रॉल करोगे बैंक से। चलो नेक्स्ट, यानी ये कंप्लीट हो गई नाइन। अब ले लेते हैं फ्रेंड टेन, ध्यान से फ्रेंड्स डेट टेन ले लेते हैं। <coughs> Cheque of rupees six thousand issued to Popatlal towards the full settlement of account of six zero five zero, यानी हमें पोपटलाल को कितने पैसे देने हैं, सिक्स जीरो फाइव जीरो। हमने चेक कितने का दिया, सिक्स थाउजेंड का, यानी फिफ्टी रुपीज़ हमारा डिस्काउंट हो जाएगा। ठीक है, चलो फिफ्टी रुपीज़ हमारा क्या हो जाएगा, डिस्काउंट हो जाएगा। पैसे जा रहे हैं तो सीधी बात है, debit what comes in, credit was goes out, ये रहा पैसे जा रहे हैं। तो पोपटलाल, क्योंकि पोपटलाल को ही दे रहे हैं, और डिस्काउंट में फिफ्टी और चेक के कॉल यानी बैंक के कॉलम में सिक्स थाउजेंड, पैसे जा रहे हैं यानी क्रेडिट साइड में। चलो नेक्स्ट, यानी ये वाली एंट्री भी हमारी ख़त्म हो गई फ्रेंड्स। चलो डेट ले लेते हैं ट्वेल्व, डन।
Atmaram, okay, Atmaram has given 6,000 cash, 4,000 by cheque, okay, which is deposited in the bank toward the amount payable 10,070। यानी हमें आत्माराम से कितने पे, आत्मा, आत्माराम से हमें कितने पैसे लेने थे, 10,070, उसमें से 6,000 कैश से मिले, 4,000 चेक से मिले, यानी टोटल हमें कितने मिल जाए, मिल गए, 10,000 तो मिल गए, यानी 70 रुपीज़ हमारा हो जाएगा डिस्काउंट, क्योंकि ये पैसे आ रहे तो दोनों डेबिट ही होंगे, तो दोनों डेबिट होंगे तो ये डिस्काउंट भी क्या होगा, डेबिट ही होगा। मैंने पहले बोला कैश और बैंक डेबिट होंगे तो डिस्काउंट भी डेबिट होगा। पैसे आ रहे हैं, आ रहे हैं तो सीधी बात है डेबिट what comes in, ये रहे जो चेक से आ रहे हैं वो चेक बैंक के कॉलम में गए, कैश से आए वो कैश के कॉलम में, और 70 रुपीज़ हमारा हो जाएगा डिस्काउंट। क्लियर है friends? Done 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 done. चलो ये हमारा कंप्लीट हो गया 12। 14 ले लेते हैं फ्रेंड। चलो इसको पहले एक बार क्लियर कर लेना, स्क्रीन क्लियर हो गई। चलो 14, cheque of rupees 5,000 received from Sundar, Sundar से पैसे मिल रहा है, ओ बाप my goodness, यानी जेठालाल को सुंदर से पैसे मिल रहा है, ठीक है ठीक है, चलो ठीक है। 5,000 received from Sundar toward the payment of old debt which is deposit in, यानी पैसे मिले हैं, वैसे जेठालाल को मिलते कम है, चलो तो मिल गए यहाँ पे, चलो ठीक है, तो यहाँ पे ये रहे फ्रेंड्स 5,000, ठीक है, सुंदर ये रहे, डन। पैसे आ रहे हैं तो debit what comes in, debit what comes in, पैसे आ रहे हैं। चलो नेक्स्ट 14 कंप्लीट हो गई फ्रेंड्स हमारी। 14 के बाद अब लेते हैं 19। 3,000 cash paid toward the income tax of Jethalal, यानी पैसे जा रहे, पेड है ना, सीधी बात है पैसे जा रहे हैं। अब इनकम टैक्स यानी पर्सनल एक्सपेंसेस, यानी कौन से अकाउंट में जाएंगे फ्रेंड, ड्राइंग में जाएंगे, सीधी बात है ना, इनकम टैक्स पर्सनल एक्सपेंसेस है तो ड्राइंग में जाएंगे, क्योंकि ड्राइंग अकाउंट ही डेबिट होता है जनरल में। तो ये रहा फ्रेंड्स, और कितनी अमाउंट थी, 3,000 ये रही, ठीक है। क्रेडिट साइड सीधी बात है, debit what comes in, credit what, यानी पैसे जा रहे हैं तो क्रेडिट साइड ही एंट्री आएगी, वो तो क्लियर है। चलो नेक्स्ट, यानी ये हमारा कंप्लीट हो गया 19। 19 के बाद ले लेते हैं फ्रेंड्स अब 20। Cheque of rupees Sundar is, cheque of rupees जो, जो, जो था सुंदर वाला चेक 5000 वाला, वो अब डिसऑनर हो गया, चलो यानी रिटर्न हो गया, तो फिर तो ये सीधी बात है रिटर्न हो गया चेक तो क्रेडिट साइड एंट्री डालनी पड़ेगी, क्योंकि मिले थे तो डेबिट साइड डाले थे, अब डिसऑनर हो गया, नहीं मिल रहे वो चेक के पैसे, तो क्रेडिट साइड एंट्री डाल ले। ये रहा सुंदर और ये डिसऑनर वाली एंट्री, ठीक है, क्योंकि जब मिले थे तो यहाँ पे ये रहा।
ये डेबिट था, तो ये मिले थे तब की एंट्री, अब ये डिसऑनर हुआ तब की एंट्री, ठीक है। चलो यानी अब तो दोनों साइड एंट्री आ गई, यानी एंट्री नलीफाइड हो गई, क्लियर डन। चलो नेक्स्ट, ये हमारा था फ्रेंड ट्वेंटी डेट, आगे ले लेते हैं अब twenty two, fifty पैसा डिविडेंड रिसीव्ड फ्रॉम सुन रिसीवर ऑफ सुंदर, यानी अब तो कितने पैसे मिले, फिफ्टी पैसा, यानी एक रुपीज़ यानी वन रुपीज़ लेना है तो फिफ्टी पैसा यानी आधे मिले हैं, ठीक है, ठीक है। तो फिर फाइव थाउजेंड का फिफ्टी परसेंट है ना, ठीक है, जीरो पॉइंट फिफ्टी कर सकते हैं, फिफ्टी परसेंट लिखो या जीरो पॉइंट फिफ्टी लिखो, आपको मिल जाएगी। तो कितने पैसे मिले सुंदर से, टू फाइव डबल जीरो मिल रहे हैं फ्रेंड, अच्छा है ना, जो मिले ले लो। चलो पैसे आ रहे हैं तो डेबिट वर्ड कम्स इन, ये रहा फ्रेंड्स एंट्री आपको मिल जाएगी, ये रही सुंदर वाली, ठीक है। चलो नेक्स्ट ट्वेंटी एट की ये कौन सी कंप्लीट हुई फ्रेंड, ठीक है, ट्वेंटी टू, अब ले लेते हैं ट्वेंटी एट। चलो फ्रेंड्स इसको एक बार क्लियर कर देता हूँ। चलो goods of rupees ten thousand sold to Tipendra at ten percent cash discount, ठीक है, sixty percent amount received which is in deposited at the and the remaining amount received in cash, यानी सिक्सटी फोर्टी परसेंट अमाउंट मिल रही है चेक से और कैश से। ओके, गुड्स वैल्यू कितनी है पहले तो टेन थाउजेंड। तो ध्यान से फ्रेंड्स, टेन परसेंट टी डी पैसे आएंगे क्योंकि सोल्ड किया हुआ है, तो टेन परसेंट टी डी यानी वन थाउजेंड, कितने बचे नाइन थाउजेंड। अब उसके दो पार्ट हो जाएंगे फ्रेंड, सिक्सटी परसेंट जो चेक से मिलेंगे, फोर्टी परसेंट जो कैश मिलेंगे, ठीक है। अब लेते हैं सिक्सटी परसेंट, नाइन थाउजेंड का sixty percent five four double zero, आप निकालोगे तो आपको मिल ही जाएगा, और फोर्टी परसेंट यानी three six double zero. Calculator से आप कर सकते हो, पैसे मिल रहे हैं तो दोनों के दोनों डेबिट साइड ही आएंगे, ये रहे फ्रेंड। और फ्रेंड्स वन थाउजेंड ये टीडी नहीं है फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स सीडी है, ठीक है, ये रहा कैश डिस्काउंट है, मेरी लिखने में गलती हो गई, ये रही फ्रेंड्स टेन परसेंट सी डी है। चलो मिस्टेक को रेक्टिफाई कर लेते हैं, तो ये भी रिकॉर्ड होगा, सीधी बात है ना। और कैश और बैंक डेबिट हो रहा है तो ये भी डेबिट ही होगा। फिर से फ्रेंड्स कैश डिस्काउंट है, ठीक है, ट्रेड डिस्काउंट नहीं है, सी डी है, कैश डिस्काउंट है। चलो फ्रेंड्स रिकॉर्ड कर लेते हैं, ये रहा तीनों के तीनों, तीनों के तीनों डेबिट डन, क्योंकि पैसे आ रहे हैं, ठीक है। चलो नेक्स्ट ये हमारी कंप्लीट हो गई twenty eight. Thirty one, after keeping cash on hand, इसको पहले स्क्रीन को क्लियर कर देता हूँ फ्रेंड्स। चलो, after keeping cash on hand two thousand, remaining amount deposited in the bank. अब ये वाला जो एडजस्टमेंट है ना फ्रेंड्स, यानी डेट नंबर थर्टी वन, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। किस तरह से किया जाएगा तो ध्यान से सुनिएगा। कैश ऑन हैंड टू थाउजेंड दिखनी है तो सीधी बात है क्लोजिंग बैलेंस तो हमें मिल ही गया टू थाउजेंड। अब कैश का हमें क्या करना है, डेबिट साइड का टोटल करो, उसमें से कैश का क्रेडिट साइड माइनस करो, जो डिफरेंस आता है उसमें से टू थाउजेंड माइनस कर दो, क्योंकि वो बाकी की अमाउंट आपको बैंक में डिपॉजिट करवानी है। यानी डेबिट में से क्रेडिट माइनस करो, जो डिफरेंस आता है उसमें से टू थाउजेंड क्लोजिंग बैलेंस रखना है वो माइनस कर दो, ठीक है। बाकी यानी बाकी बैलेंस आएगी आपकी सेवन नाइन डबल जीरो। कितनी आएगी? सेवन नाइन। वो कैलकुलेटर से पूरा काम करना है आपको। सेवन, अब कैश आप बैंक में डिपॉजिट करवाओगे तो बैंक अकाउंट डेबिट यानी कॉन्ट्रा एंट्री होगी। डिपॉजिट करवा रहे हो तो सीधी बात है कॉन्ट्रा एंट्री, तो यानी bank account debit to cash account, ये रही वही की वही कॉन्ट्रा एंट्री। फिर से बैंक का डेबिट साइड, कैश का डेबिट साइड का टोटल करो, उसमें से क्रेडिट साइड माइनस कर दो, फिर से कैश का डेबिट साइड का टोटल करो, क्रेडिट साइड माइनस कर दो, जो डिफरेंस आएगा उसमें से क्लोजिंग बैलेंस टू थाउजेंड दिखना है वो माइनस कर दो, बाकी की जो भी अमाउंट आएगी उसको आप बैंक में डिपॉजिट करवाओ, यानी bank account debit to cash account. Closing balance तो कैश का तो वैसे ही दिया हुआ है, ठीक है। बैंक का फाइंड आउट कर लो, डिस्काउंट का तो जो टोटल आता है वही लिखना होता है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपका थ्री कॉलम वाला ये सम कंप्लीट हो गया, ठीक है। फिर तो करना क्या है, नेक्स्ट मंथ आपको कैरी फॉरवर्ड बैलेंस ही लेना है। जुलाई का ट्रांजेक्शन थे तो अगस्त में उसको कैरी फॉरवर्ड कर दो क्लोजिंग बैलेंस को, यानी कैश और बैंक के ही होंगे, डिस्काउंट का कभी कैरी फॉरवर्ड बैलेंस होता नहीं है, क्योंकि एंड ऑफ द मंथ वो दोनों का टोटल ही लिखना होता है हमें। डन। तो फ्रेंड्स ये वाले वीडियो में इतना ही, ठीक है। Have a good day.